शुरुवात बड़ी खबर के साथ कर रहे हैं क्योंकि दिल्ली कंजावला मामले से जुड़ी हुई इस वक्त की अपडेट आपको पता दें आरोपियों ने माना है जो कार में सबार थे कि उनको जानकारी हो गई थी कि कोई लड़की कार के नीचे है आरोपियों ने मान लिया कि पता था कि अंजली कार में फसी हुई है क्योंकि अब तक ये इनकार करते रहे हैं लेकिन ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आरोपियों ने जहां मान लिया है कि डर की वज़े से ये दोडाते रहे गारी और इनको जानकारी हो चुकी थी कि अंजली कार के नीचे फसी है और कई बार इन्होंने यूटन भी लिया था आरोपियों ने इस बात का भी कुबूल किया है इसको दिल्ली कंजावला केस में सबसे बड़ी खबर इस वक्त आप सभी दर्शकों को दे दें ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं लाल घेरे में यूटन लेते हुए उसके नीचे ये तस्वीर आपने भी देखी होगी वाइरल था ये वीडियो जहां अंजली कार के नीचे फसी हुई थी और आरोपी कार को भगाते रहे थे रुके नहीं थे लेकिन अब इन्होंने कुबूल कर लिया है माना है कि डर्ग की वज़त से ये गाड़ी दोडाते रहे जबकि इनको मालूम था पता था कि अंजली कार के नीचे फसी हुई है देखिए जैसे जै की कहानी जूटी थी अर्विन दोजहा जादा जानकारी के साथ हमारे समधा ता जुर चुके हैं अर्विन किस तरह से खुलासा हो रहा है क्योंकि जान जैसे आगे बढ़ रही है सच्चाई सामने आ रही है उसके अलावा जो पुलिस से शुरुआती पूस्टाच में आरोपी बता रहे थे कि हमें तो जानकारी ही नहीं थी कि अंजली कार के नीचे है क्योंकि म्यूजिक पेज बज़ रहा था दरसल पूस्टाच में ये खुलासा हुआ कि जूट बोल रहे थे कि म्यूजिक पेज उस दोरा म्यूजिक नहीं चल रहा था हला कि आपको बताऊं जो आई विटनेस है नीथी उसमें भी आज तक से इंटरुव में ये बताया था कि म्यूजिक पेज नहीं चल रहा था तो ये अपने आपने एक बड़ा कभूल नामा है आरोपियों का दिल्ली पुलिस के सामने कि उनको ये जानकारी थी कि जो अंजली है वो कार के नीचे बकायदा दभी हुई है बावजूद इसके वो गारी चलाते रहे नमबर एक नमबर दो जो म्यूजिक चलाने की बात उन्होंने शुरू में बताए थी कि मूजिक चल रहा था इस वज़े से आरोपियों को जानक जानकारी दर्शकों तक और हम तक साजा करने के लिए